सबसे बड़ा प्लेटफोर्म बन चुका है अगर आप अनकेडमी को सबस्क्राइब करते हो तो क्या क्या बेनेफिट्स मिलेंगे एली लाइफ क्लासीज होगी स्ट्रक्चरड कोर्स है प्रिलिम्स और मेंस का जैसा स्लेबस है जैसा पैटर्न है उसी के हिसाब से सारे कोर्स स् लाइफ टेस्ट एंड क्विजिस की फैसिलेटी है और अनलिमिटेड एक्सेस है मेरा नाम नवीन तवर है UPSCA फिल्ड में 6-year टीचिंग एक्सपीरियंस है 6-time मेंस और इंटर्व्यू के एक्सपीरियंस है मंतली करटफिर्म एक्जीन का एडिटर रहा हूँ जोग्रफी से मैंने मास्टर्स किया है जोग्रफी से ही UGC NET और JRP qualified हूँ अगर आप मेरी classes के PDF चाते है और अप upcoming classes का schedule चाते है तो unacademy underscore नवीन तवर ये टेलिग्राम चैनल का लिंक है उसके साथ ही आप unacademy learning app पे मेरे बहुत सारे courses देख सकते है unacademy.com पे जाके नवीन तवर के नाम comprehensively सारे syllabus को यहां पे हमने cover किया है unacademy पे plus और iconic दो option है जिससे आप subscribe कर सकते हो plus एक महिने से लेके तीन साल तक का option आपके साथ उसके साथ उसमें आप साल भर के लिए 49,500 fees है दो साल के लिए भी कर सकते हो तीन साल के लिए भी कर सकते हो 10% का discount मिलेगा अगर referral code नगीन बन य इकोनिक है यहां आपको coach मिलता है answer writing session होता है study plans होंगे personal feedback मिलेगा यह एक साल दो साल तीन साल का option है 10% का discount यहां पे भी मिलेगा अगर referral code नगीन बन अपलाई करते हैं आप अपना optional subject भी unacademy से त्यार कर सकते हैं एक महिने से लेके 3 साल का option है आपके पास minimum 1 year का subscription लेना आप 10 10% का discount यहां भी है अगर referral code नगीन 1 यूज़ करते हैं उसके साथ ही students 2021, 22, 23 के prelims को लेके बहुत सारे batches launch कर चुका है an academy जिसमें prelims, mains, सबको integrated form में त्यार किया जाएगा दो जो 2021 का prelims है उसको लेके 6 मन्त के batch launch हो चुके बहुत सारे हो चुके और आने वाले और भी launch होंगे जैसे 11 जन्वरी से नए batches launch होने वाले हैं तो 2021 के लिए भी है, 2022 के लिए और 2023 के लिए 11 जन्वरी से बहुत सारे batch launch हो रहे हैं हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम, bilingual उके उसके साथ ही अगर आप unacademy को subscribe करना चाहरे है तो आपके पास unacademy एक offer लेके आया है आप अपने UPSC, GS को और optional subject को एक साथ, एक combination में combo pack आया है जिसमें आपको काफी अच्छा discount मिल रहा है तो यह 1 year, 2 year, 3 year का option है आपके पास आपको already combo pack में discount मिलेगा लेकिन अगर आप referral code नवीन1 को use करते है तो 10% extra और discount मिलेगा आपको Iconic के price सीख बहुत जल्दी ही hype होने वाले है तो जो बच्चे planning कर रहे है वो इसको subscribe कर सकते है तो ज्यान रखना कि 10% discount चाहिए और मेरी mentorship चाहिए तो referral code है नवीन1 Okay student आप मेरे बहुत सारे और courses दे सकते हो special class पे world and India mapping ethics case study essay writing पे complete course है main answer writing पे course है disaster management and social issues और disaster management इन पे already course चल रहे है करना क्या है बस learning app को आपको download करना है आज का जो special session है student वो essay writing के उपर है UPSC CSE means कल से आयोजित होने वाले है first day आपको जो सबसे पहले जो paper आपको face करना है जिसको write down करना है वो है essay आपके case में essay में आपको दो essay लिखने होंगे student हर essay 125 marks का होगा क्या essay को लेकि हमारी क्या strategy होनी चाहिए आज हम एक brief introduction करेंगे जो exam में आपको maximum marks fetch करने में मदद करेगा तो देखते है essay writing पे हमें किनकिन बातों का गोड करना है सबसे पहले हम mains में essay को लिख रहे है तो जो हमारा पहला paper है GS का student यह देखिए GS paper 1 जो mains का जो पहला paper है GS paper 1 ना कहके मैं इसको paper 1 कहूंगा यह 250 marks का है student तो essay है 250 marks यह बात याद रखनी है तो out of 750 marks जो total आपका mains है उसमें 250 marks का है आपका essay ऐसे दरसल दो जलने पूछे जा रहे है qualifying paper होते है हमारी mains में वहाँ पे भी essay पूछे जाते है लेकिन उनके marks एड नहीं होते तो आपका जो paper 1 है language का जिसमें आप Hindi language या कोई भी language opt करोगे तो एक essay लिखना है आपको 100 marks का 600 words होगे लेकिन इनके marks एड नहीं होगे लेकिन इक qualify करना जरूरी है second है paper B जिसमें English language का paper होगा वहाँ भी एक essay लिखना है आपको 100 marks का 600 words होगे जैसे कि last year के मैंने दिखाया है Hindi qualifying के लिए 100 marks की 4 essay थे इनमें से कोई एक essay लिखना था आपको English qualifying में भी आपके सामने 100 marks के ये देखो 4 essay थे इनमें से एक essay लिखना था 100 marks का qualifying नेचर के है इनके कोई marks एड नहीं होगे लेकिन आपको qualify करना जरूरी है फिर जो basically जो essay है जिसके marks count होगे merit में उसको लेके UPSC में क्या लिखा है देखो ये notification है UPSC के notification में क्या लिखा है कि उमीदवारों को विविद विशियों पर निबंद लिखना होगा और उनसे उमीद की जाती है कि निबंद के विशेप पर ही केंदरिद रहे जो पूछा गया उसी को ही focus करना है आपके जो ideas है वो सू नियोजित हो well planned हो ऐसे ना हो कि इदर उदर बिखरे हुए idea लिखरे हुआ और आप उसको briefly लिखना है देखो जितना brief में अपने विचारों को express कर पाऊँगे उत्रहीं अच्छा impression जाएगा आप किसी एक बात को समझाने के लिए 10 line लिख रहे हो तो वो impressive नहीं होता तो आप जितना brief लिखोगे plan लिखोगे जितना अपने subject पे जो पूछा गया उस पे focus रखोगे उतना ही अच्छा रहेगा और फिर लिखाए UPSC ने जितना effective होगा जितना सटीक होगा उसके लिए आ student यह देखिए section A section B section A में 4 essay देगा UPSC यह पिछले साल का paper लगाया है section B में भी 4 essay देगा आपको इन 4 में से 1 लिखना है यहाँ पे भी 4 में से 1 लिखना है तो कुल मिला के 2 essay आपको लिखने है और लिखा हुआ है 1000 से 1200 शब्दों के बीच में हर एक essay लिखना है ओके फिर देखो अब यह मुद्दा आता है देखो आप कल मेंस देने जाने वाले हो तो मुद्दा यह नहीं है कि essay आपने कितना पढ़ा कैसे पढ़ा आज जो last day है वो दिमाग में यह सोचने का है कि essay हमसे पूछा क्यों जा रहा है तो हम कुछ उन basic चीजों को आठ discuss करने वाले है जो exam से पहले कहते हैं लास्ट मिनट टिप होती है किन चीजों को ध्यान रखना है वो चीजे ध्यान में रखेंगे तो definitely आपको 20-30 marks का यहां से जंप मिलने वाला है इस session के बाद में यह देखो तो पूछा क्यों जाता है पहले इसको समझेगे दर असल आपकी बहुत सारी योगताओं को और आपके skill को चेक करना चारा है UPSC essay writing में जैसे आप किसी विश्या को लेके आपकी समझ कैसी है क्या आप चीजों को evaluate कर पाते हो बहुत सारे जैसे प्रियावरान का issue आएगा society का कोई issue आजाएगा science tech का कोई issue होगा कोई philosophical essay होगा कोई ethical essay होगा तो आप चीजों को कितना ज़्यादा evaluate कर पारे हो उसकी जाच होगी आप कितने विचारों में आप कितने balanced हो पता लगा बहुत सारी चीज़े आपने negative ही लिखती और आप सिर्फ positive लिखते जा रहे है आपक balanced होना चाहिए आप कितना critically evaluate कर पारे है उसके dimensions को integrated सोच कैसी है देखो आज जितना भी ग्यान की किसी भी subject की खास खूबी यह होती है student उसके बहुत सारे dimensions होते है जैसे कोई environment का issue है तो environment आज जो problem सिर्फ environment की नहीं है student उसमे society का भी angle है उसमे economy का भी angle है उसमे policy का भी angle है उसम environment का भी angle है तो integrated आप कितना सोच पा रहे हो उसके साथ आपके विचार तो बहुत अच्छे है आपको मुद्दे की भी बहुत अच्छी समझ है लेकिन आप उसको लिख कैसे रहे हो आपकी answer writing की art क्या है और उसके बादे को दो ऐसे पूछ रहा है वो दो ऐसे लिखने आपको three hours के अंदर तो time management देखना चारा है कि वो कितना अच्छे से उस limited time में अपने विचारों को कितने अच्छे तरीके से आप express कर पाऊगे ओके फिर देखो अब एक अच्छा answer या एक अच्छा essay आप लिखोगे कैसे आपको किन सारी चीज़ों को ध्यान लखनी होगी तो जो भ और आप बड़ा superficially सतही essay लिखके आ रहे हो तो अच्छे marks नहीं मिलेगे उस मुद्दे की जितनी in-depth हो सकती है environment को लेके जो एक evolution है दुनिया भर में राष्ट्रों ने अंतरास्टेस्तर पे क्या-क्या परियास किये गए क्या मुद्दे संबंदित है environment से जुड़े हुए उन पे एक in-depth analysis आपके पास होना चाहिए उसको अगर आपके पास किसी भी subject पे जो essay में पूछा जा रहा है अगर आपके पास कोई personal experience है उसको भी share कर सकते हैं निबंद का जो structure है मतला आप intro लिखोगे main body में बहुत सारे paragraph होंगे क्या उसके वो इसपस्ट है lab बदता है या आपनी कि उसमें flow होना चाहिए पिछला paragraph next paragraph से हर paragraph आपस में interconnected हो ना कि इधर उधर बिखरा हुआ होना चाहिए ये ध्यान अखेंगे और केवल वो ही information डालनी है जो ज़्यादा जरूरी है बहुत ज़्यादा factual information और data आपको नहीं डालना तो factual information नहीं डालनी ना बहुत सारे data आपको यूज करने है उसके बाद हर paragraph के बाद देखो essay में कई बार क्या होता है क्योंकि आपको 1000-1200 शब्द लिखने है student तो कई बार essay हम भूल जाते हैं आपने 2-3 page पढ़े आप जो main जो central theme था जो exam जो essay में आपसे पूछा गया अगर आप उससे भटक गए तो पूरा essay व आप निबंद में क्या पूछा गया उस topic को बार बार पढ़ते रहे ताकि आप भटके ना अपने essay से अच्छी language यूज करें बिल्कुल सिंपल इसपस्ट language यूज करना लेकिन बहुत ज़्यादा अनौपचारिक मत हो जाना मतलब formal language को छोड़ना नहीं है पता चले आप जो सिंपल सरल हो बहुत ज़्यादा कहावते कथनों का प्रियोग ना करें कई बार सोस्ते बहुत ज़्यादा quotations डालनी है नहीं लिमिटेड कोटेशन दो तीन चार कोटेशन डालो उससे ज़्यादा नहीं कुछ बच्चे क्या अगरते हर पैरग्राफ के बाद एक कोटेश और सबसे बड़ी बात आपको ज़्यादा से ज़्यादा effective आपका essay होना चाहिए अब कुछ बच्चों के मन में रहता है कि सर क्या करें introduction कितने words का होना चाहिए main body कितने words की होनी चाहिए या conclusion में हम कैसे करें तो तीन पार्ट होते हैं हमारे essay के first हो गया हमारा introduction फिर main body और फिर हो गया conclusion तो जितने भी हमारी word limit है जैसे एक essay की 1200 है तो जब भी आप introduction लिखो तो याद रखना introduction में 20% ही शब्द लिखने है आपको यानि या दोसों के आसपास आपको शब्द यूज करने है main body में आपको 60-70 और जो conclusion में 15-20% चब्द यूज करने है इंट्रो में क्या डालोगे किस तरह से इंट्रो लिख सकते हो वो आगे आने वाली slide में देखेंगी हम वैसे आम इने बताया कोई एक fix pattern तो है नहीं हमारा introduction लिखनेगा कई बार introduction में कोई question उठा सकते हो आप किस कई बार कोई कथन मुहावरे का इस्तमाल कर सकते हो कई बार कोई short story है आपके पास वो देख सकते हो कई बार दो देशों की तीन देशों की तुलना कर सकते हो सपोज करो कोई परियावरण का मुद्दा आ गया okay या कोई किसान अंदोलन से जुड़ा कोई मुद्दा आ ग जलवायू परिवर्पन की समश्या को लेके तो वहाँ पे बहुत सारे कुश्चन उठा सकते हो कि कब तक विकास की उस रास्ते पे चलेंगे जिससे कि एक तरफ तो परियावरन का चरण हो रहा है और दूसरी तरफ विकास इसमें से किसको चुने क्यों चुने, क्या ज़्यादा जरूरी है तो इस टाइप के कुश्चन आप उठा सकते हो आप ते कोई स्टोरी लिख सकते हो जैसे कोई कथन या मुहावरा इस्तमाल कर सकते हो आपके पास कोई शुरुवात में ही बहुत अच्छी आपने कोटे वीमेन एमपावरमेंट के उपर सपोज कोई ऐसे आ गया तो वीमेन के उपर बहुत सारी कविताय है उसमें से कुछ आपके पास चार लाइन, पांच लाइन अच्छी है तो उनको लिख सकते होगा किसी कवी की कोई पंक्तिया है वो लिख सकते हो तो प्रस्तावना में कभी भी बस एक चीज का ध्यान देना कि आपको स्टेंड नहीं लेना जैसे सपोज करो कि अगर ये ऐसे आता है कि क्या भारत्य जो किसान है या आजीविका के लिए या उनको जिस तरह का स्ट्रगल है क्या वो करते ही रहेंगे तो इंट्रोडक्शन में कोशिश करना कि ऐसा ना हो कि हाँ वो करते ही रहेंगे या ना बोल दो कि आँ नहीं वो ऐसे तरस्ते नहीं रहेंगे आजीविका के लिए तो कभी भी आपको स्टेंड नहीं लेना जैसे एक ऐसे था दो हजार सत्रा में कि अधिकतर किसानों के लिए भारत में जो क्रिशी है आजीविकाता एक सतत शुरोतर नहीं रह गई है तो इंट्रोडक्शन में आप अगरिकल्चर को डिफाइन करो लेकिन ये मत बोलो जो स्टेटमेंट जो आपका सबजेक्ट या स्टेटमेंट दिया गया है ऐसे के अंदर या जो भी सबजेक्ट है जैसे हमने बोला अधिकांस किसानों के लिए क्रिशी अधिकांस किसानों के लिए के लिए क्रिशी जीवन निर्वा का श्रोतर नहीं है जीवन निर्वा का सक्षम श्रोत्र नहीं है तो देखो ये आपका ऐसे हो गया लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है आपको इंट्रोडक्शन यानि के पहले जो डेड़ सो दो सो शब्द है आपको ये नहीं बताना एक्जामनर को कि हाँ वो श्रोत्र है या वो नहीं है आपको ऐसे खोलना अगर आपने शुरुआत में ही ये बता दिया पहले डेड़ सो शब्द में कि हाँ या ना तो उसको मजा नहीं आएगा देखो पढ़ने में तो इस्टेंड नहीं लेना कभी भी आपको इंट्रोड़क्शन के अंदर पहली बाद फिर में बोड़ी में 60 से 70 परसेंट आएगा फिर जो निशकर्ष लिखोगे बस ध्यान रखना एक तो पॉजिटिव होना चाहिए और थोड़ा वो प्रैक्टिकल सोलुशन होने चाहिए उसके अंदर जैसे और फिर कुछ परशन उठते हैं जैसे निबंद लिखते टाइम ऐसे लिखते टाइम आप में से जो बच्चे पहली बार या दूसरी बार लिख रहे होंगे बहुत सारे कुशन मन में आते हैं पहला कुशन है क्या प्रस्तावना या निशकर्ष नाम की हेडिंग लिखनी है क्या शुरुआत में एक जब आप ऐसे शुरू करोगे तो वहाँ आप ये हेडिंग लिखोगे क्या प्रस्तावना और फिर लिखना शुरू कर रहे हो और जब लास्ट में कंक्लूजन करोगे तो फिर निशकर्ष लिखके फिर आप लिख रहे हो जब भी कोटेशन लिखो इन्वर्टिड कॉमाज में लिखनी है फिर क्या कुछ बच्चे सोचते डाइग्राम बना सकते है क्या प्वैंट फॉर्म में लिख सकते है क्या कोई डाटा डाल सकते है देखो मैं ये कहूंगा कि जो आप डाइग्राम point या data point तो definitely बिल्कुल नी डालना limited data का use कर सकते है और diagram का अपना एक risk होता है तो practically अगर मैं कहूं तो बहुत ज़ाधा risky है ये अगर आपको लगता है उस विशे पे आपकी बहुत ही शांदार पकड़ है आप बहुत सारे dimensions फोल सकते है आपके पास बहुत शांदार flow वाला कोई ऐसा कोई data है या कोई आपके पास diagram है वो डाल सकते हो लेकिन point तो definitely बिल्कुल यूज नी करेगे कुछ बच्चे बोलेंगे ऐसे point form में ऐसे लिख रहे हैं ये भईया बिल्कुल acceptable नहीं है हाँ limited form में हम diagram का समाल कर सकते हैं लेकिन बहुत सीमित रूप से करना है क्योंकि ये essay का paper है कोई statistics का या geography का या कोई diagram या data का paper नहीं है essay है essay के रूप में ही लिखना है अब बहुत सारे बच्चों को डर लग रहा होगा last minute है मैंने तो साल भर GS paper 1, 2, 3 पढ़ा है और अपना optional त्यार किया है ऐसे तो मैंने कभी त्यार किया ही नहीं दर असल मैं आपको बता देता हूँ जब आप GS paper 1, 2, 3, 4 पढ़ रहे होते हैं और अपना optional पढ़ रहे होते हैं तो parallel ही आपका निबंद भी त्यार हो रहा होता है क्योंकि जो निबंद के topic होंगे या तो history से होगा geography, quality, economy, environment social issues होगे, internal security disaster management, ethics होगा तो ये सारे GS paper 1, 2, 3, 4 में आपने पढ़े हैं इसलिए घबराने की बिल्कुल ज़रुत नहीं है आप बस बिल्कुल prepared है ready है बस थोड़ा सा formatting करने की ज़रुत है साल, 2 साल आपने news paper पढ़ा है वो आपकी त्यारी हो रही है बस करना क्या है, सोचना है और थोड़ा सा visualization करना है कि चीजे किस तरीके से हो रही है अंत में जो आपको ध्यान रखना है कि निबंद आपके व्यक्तितु का परिक्षन है आप कितना सोच पारे हो कितने dimensions दे पारे हो उस मुद्दे को उस हिसाब से आपको सोचना है और हमेशा ध्यान रखना कि आप समस्या का नहीं, बलकि समाधान का हिस्सा आपको solution दिखाने है last में ये नहीं दिखाना नहीं सरकारे कुछ नी कर पाई इस मुद्दे पे कुछ नहीं हो सकता ये सदियों से ऐसा ही पड़ा है आगे भी ऐसे रहेगा तो वो देखो, वो problem नहीं आप future bureaucrates हो आपको solution देने हैं और हमेशा ही मैंने बोला आपका positive attitude जलकना चाहिए essay writing में last में जब conclude करेंगे तो एक positive attitude के साथ आप कुछ basically दो चार चीज़े बता देता हूँ introduction के बारे में, main body के बारे में और conclusion के बारे में तो introduction कितने तरीकों से लिख सकते हो पहली बाद ध्यान अखना आपका introduction वो शुरुवाती line है जिसको देख के जिसके जरिये आप examiner के उपर impression छोड़ने वाले हो और निशकर्ष के जरिये आप उस essay को समाप्त कर रहे हो तो ये दोनों ही बहुत जोरदार होने चाहिए student अगर आपको देखो जिसका introduction जितना शांदार होगा examiner को essay पढ़ने में उतना ही मजाएगा और जिस बच्चे ने जितने बहतर और संतुलित रूप से उस essay को conclude किया है उसको उतने बढ़िया नंबर मिलने वाले है बात आई introduction की तो कितने तरह के introduction हो सकते है जो मुद्दा है उसको इस पस्ट करते जाओ तुलना कर सकते हो अगर बहुत सारे विशे है तो उनकी आपस में तुलना भी की जा सकती है आपके पास कोई बहुत अच्छे facts है ऐसी कोई dates है जिनका आप इस्तमाल कर सकते हो जैसे आप बोल सकते हो कि जो आप बोल सकते हो 15 अगस्त 1947 वो तिथी थी जब आजाद भारत ने अपने कुछ नए सपने देखे थे तो ये अगर ऐसी कोई date है Science Technology की अगर आपके पास कोई ऐसी date है जहाँ पे इंडिया में आप ये देख सको कि वहाँ से इंडिया का Space Program शुरू हुआ तो Space Program की कोई dates आपने याद रख ली आपके पास कोई report है कोई index है जहाँ पे आपके पास बहुत अच्छा fact है कोई data है उसको use करके आप आगे बढ़ सकते हो फिर कुछ प्रशन खड़ा करने वाली भूमिका है सपोज करो women का कोई issue हो गया बाल श्रम का मुद्दा हो गया समाजिक समश्या है तो वहाँ प्रशन खड़ा कर सकते हो कि आखिर कब तक ये समश्या ही चलती रहेगी उस तरीके से कोई short story बनाओ मुहावरा, तविता, पक्तिया इनका आप इस्तमाल कर सकते हो जो आपका last में conclusion हो गना student वो holistic होना चाहिए कि जब कहते हैं इसको निचोड आपने crux डाला है बिल्कुल last में कि सारी समश्या मैंने सारे मुद्दे बता दिये introduction में उसको पुरा खोल दिया main body में बहुत सारे dimension open कर दिये अब बात कर रहे हैं conclusion की तो उसमें crux होना चाहिए उसमें समाधान होना चाहिए आपके पास last में पता लगा आप conclude कर रहें और उसमें भी आपने 10% खड़े कर दे तो भही आप बहुत negative impression जाएगा तो समाधान मुलक निचकर्स हो और विशेशकर कब अगर कोई problem है सपोज करो women के उपर कोई essay आया environment की या climate change के ओपर कोई essay आ गया तो आपने क्या करना है last में अगर essay essay है तो आपको solution देना है और फिर चुनोती देने वाला निचकर्स होता है सपोज करो किसी समश्या है समश्या वाले निबंद में हमें बताना होगा कि अगर हमने समश्या नहीं इसको समधान नहीं किया तो इसके गंभीर पर नाम आ सकते है तो समय रहते हैं इसके लिए ये कदम उठा सकते है सरकार इतना कर चुकी है इतना और करना बाकी है तो उस type से आप use कर सकते है अब एक प्रशन जो बच्चों के मन में उठता है वो प्रशन ये होता है कि किस तरह का essay आए देखो बहुत तरह के essay होते है कुछ essay होते है philosophical ऐसे होंगे कुछ होंगे आपके ethical essay होंगे और कुछ आपके GS टाइप के essay होंगे तो मैं हमेशा यही recommend करता हूँ बहुत अच्छे number मिलते है जो ethical essays है मतला अगर आपने ethics बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है तो बहुत अच्छे marks मिलेगे GS वाले जो GS के simple paper होते है को economy का मुद्धा आगया science tech का आगया वहाँ पे भी आपको अच्छा essay मिलेगा बस philosophical essay तभी पकड़ना student अगर आपको लगता है कि आप philosophical essay को deal कर सकते हो जैसे मैंने आपको एक essay कराया था अगर आपको याद हो बहुत सारे बच्चों ने special class में देखा है कि जैसे मैंने लिखा एक essay था महिमा की राहे मरत्यू तक जाती है मरत्यू तक जाती है अब यह देखो या अब यहाँ थोड़ा philosophical हो गया पहली बात तो यह महिमा क्या है राहे क्या है मरत्यू तक जाती है तो यह एक philosophical essay है लेकिन अगर मैं दूसरा यह essay मैंने बताया था दूसरा essay क्या ओलंपिक में 50 सुरण पदख भारत के लिए संभव है अगर एक essay मैंने लिखा क्या ओलंपिक में 50 सुरण पदख संभव है भारत के लिए तो देखो यह बिल्कूल straight है यहाँ कोई philosophical नहीं है हम बता सकते अभी तक हमने क्या किया कैसा culture है कैसा infrastructure है क्या नीत्या रही क्या उसके पीछे सामाजिक कारक है investment का क्या रोल है वो overall हम पूरा इसको deal कर सकते तो यह essay एक direct type का essay हुआ जबकि यह वाला essay थोड़ा सा philosophical essay है ओके लेकिन कुछ essay जैसे ethical होते है कि आप जैसा सोचते हो वैसा बन जाते हो तो यह क्या है यह ethics जिसने बहुत अच्छा पड़ा है वो देख सकता है ethics के अंदर values है हमारे attitude वाला है या attitude change पे कोई essay आ गया तो ethical essays पे इन दिनों बहुत अच्छे नंबर आ रहे है तो अगर आप ethical essays में comfortable हो तो बहुत अच्छी priority देना GS वाले straight essay है उनमें भी देखो scope हर जग है थोड़ा सा जो risky वाला part है वो philosophical है तो मैं यही कहूंगा आप philosophical essay वो ही बच्चा handle करे वो ही लिखे जिसको पता है कि हाँ मैं philosophical उन चीजों को समझ पाता हूँ तो आप अगर देखना पिछले 10 सालों के questions देखना आज राथ को कुछ नहीं करना आप एक बार पिछले 5-6 सालों के question देखना आप ये देख लेना कि आप किस type के essays को लिखने में ज़्यादा comfortable feel कर पा रहे हो ये decision वहाँ पे नहीं लेना आपको last moment पे और दूसरी बात मैं आपको बता देता हूँ चलते चलते last time पे कि जो आपका copy होगी तो आपको क्या करना है शुरुआत में ही कोशिश करना पहले 15-20 मिनट या आदे घंटे में दोनों essay की formatting कर लेना formatting मतलब एक मोटा-मोटा structure बना लेना कि इस वाले essay का मैं introduction क्या लिखूंगा या इसके पास मेरे पास main body में कौन-कौन से dimension है कितने dimension में open कर पा रहा हूँ conclusion की लिए आगर आपके पास कोई अच्छी lines है या आपको कोई punch line याद आ रही है तो एक बार last में लिखके रख लेना सेम essay 2 जो B section से essay लिखोगे उसके लिए भी उसका intro उसकी main body और उसका conclusion आप पहले से ही लिखके त्यार रखे ताकि pressure में ना आए अच्छी punch line है वो लिखके साथ के साथ रखते रहे और बाद में कोशिश करना कि दोनों essay का क्योंकि introduction सबसे ज़ादा impactful होने वाला है तो एक बार rough page पे ही आप दोनों essay का introduction लिखके रख ले introduction पहले ही लिखके रख ले मतलब यह introduction पहले लिखना है main body के जितने dimension में सब open कर लेना conclusion में क्या लिखने वाले हो line length कोई आपको quotation याद आ रही है कोई कवीदा की 2-3 line याद आ रही है कोई example याद आ रहा है कोई data याद आ रहा है बस कुछ जाते जाते कुछ important शब्द है जो मैं बताना चाहता हूँ जिनका आप प्रस्तावना में main body में या निशकर्स में इस्तमाल कर सकते हो जैसे कुछ connecting words होते है जो एक paragraph को दूसरे में एक line के बाद दूसरी line को कैसे शुरू करे उसके लिए कुछ connecting words है जैसे इन दिनों या वर्तमान में इन दिनों में इस तरह की समश्याए पैदा हो रही है वर्तमान समय में अगर हम देखे तो लेकिन आज आधुनिक समय में हम ये कर सकते है अगर आम शब्दों में कहा जाए ये वो शब्द है जिनको आप अपनी language को flow flow में लाने के लिए उज़ कर सकते है अगर इस इस्थिती के संधर्व में देखे सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा या ये कहूंगी या सर्व पर्थम हमें उन मुद्दों को उठाना होगा या हम बोलेंगे जब हम इस बुद्दे के बारे में बात करते है तो हमी ये पता होना चाहिए या उन इस्थितियों को ध्यान में रखते हुए इसके मामले में या इस मामले में अभी के लिए तो हम ये ही कह सकते है या आगे बढ़ने से पहले हमें यह भी सोचना होगा यह भी ध्यान में रखना होगा इसके अतिरिक्त हम यह भी ना भूले या जब की या इतना सारा काम हो गया लेकिन जब की और क्या कहा जाए या के अनुसार फिर भी जैसे की कोई आपको एक्जांपल देना हो या आपको कोई बात समझानी हो दुबार से तो अन्य शब्दों में कहे या लास्ट में अगर बोलोगे तो अन्त में अगर कहा जाए या कह सकते हो निशकर्षत है हम यह कह सकते है इसलिए आगर आपको और ज़ादा आपको पीछे आपने कोई पूरा मुद्दा समझा दिया फिर बोल रहे हो इसलिए फिर आप कह सकते हो कि आपने जितना discussion कर लिया सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हम यह कह सकते है या अगर सभी आयामों को ध्यान में रखा जाए या कुल मिला कर तो यह वो शब्द है जिनको आप अपने language को मैंने बोला घाना कि language आपकी लैबद होनी चाहिए student तो आपकी language को लैबद बनाने के लिए वो शब्द है जिनके आपके essay में इससमाल होना चाहिए इससे लगेगा कि वो GS की language आप यूज नहीं कर रहे हो तो इन शब्दों को एक बार देख लेना तहां तहां कैसे कैसे यूज कर सकते है बस यही कहूंगा आपको कल मेंस है मेरी तरफ से best of luck है बहुत अच्छा करना अगर आपको टाइम लगता है student essay पर मेरे 6 session है 6 मेरे session लिए 1 गंटे के लिए मैं कल जो बच्चे exam देने जारे मैं उनको recommend करता हूँ पहले 2 session है मेरे 1 गंटे के Unacademy Learning App पे 1 गंटे के 2 session है बहुत शांदार तरीके से आपको मज़ा आने वाला है आज क्योंकि एक छोटा session बनाना था आपको motivate रखना है कल essay भी लिखना है तो रात को सोने से पहले अगर आप पहले एक दो essay देख पाओ तो उनको देख लेना अगर आपने वो essay देख लिए तो मैं इतना कह रहा हूँ कि अगर आज आपके essay ने 130 number आने वाले है तो उन session को देखने के बाद कम से कम आपके 10 से 20 number बढ़ जाएंगे बस तो ये session देख ले रहा एके गंटे की session है Unacademy Learning App पे नवीन तवर सर्च करना और ये session देख ले रहा है उसी तरह से ethics के उपर complete course है case studies के उपर mains की answer writing कैसे answer लिखना है mains का वो देख सकते हो एक बार कुछ running course चल रहे है मेरे disaster management और social issues पर आप वो भी देखते रहे हैं good luck students बस ध्यान रहे अगर आप Unacademy को subscribe करते हैं दो option है plus और iconic plus एक महीने से लेके तीन साल का है साल भर minimum subscribe कीजिए 10% का discount मिलेगा अगर referral code नवीन one use करते हैं iconic भी एक साल, दो साल तीन साल का option है 10% discount मिलेगा अगर referral code नवीन one use करते हैं आप अपने optional को भी तैयार कर सकते हैं academy पे एक महीने से लेके तीन साल तक का option है 10% का discount मिलेगा अगर referral code नवीन one use करते हैं अगर आप कोई session पसंद आया तो like, share, subscribe जरूर करना 10% के discount के लिए मेरा referral code नवीन one है use करना okay student, all the best have a nice day, thank you